हेलो दोस्तों तो आप कसा होते हैं फिर से मारी एक और नई वीडियो में हमली कर आए हैं आज एक और नई वीडियो हम बात करेंगे इस वीडियो में आके इनकिन बिद्यारतियों को मुप्त लेप्टप मिलेगा फ्री में लेप्टप मिलेगा तो इस वीडियो में बन स्टु स्टूडेंट बन लेप्टप योजना 24 के तैट फ्री लेप्टप दी जाएगी अगर आप भी परतमान समय में पढ़ाई कर रहे हैं तो बन स्टूडेंट बन लेप्टप योजना 24 के बारे में पूरी जनकारी होना चाहिए तो चलिए बिना देरी के इस योजना के अंदर किन किन चात्रों को फ्री लेप्टप मिलेगा इसके बारे में जानते हैं भारत सरकार चाहती है कि जो चात्र पढ़ाई कर रहे हैं उनको डिज चात्रों के पास प्रयाप्त पैसा ना होने की बज़े से लेप्टाप नहीं करीद पाते हैं और उनके आगे की सिच्चा बादित हो जाती है इसलिए भारत सरकार इन सभी समस्याओं को मद्य नजर रखते हुए बन स्टूडेंट पन लेप्टाप योजना दोराच चोविस के सभी राज्यों के अभ्यारतियों को फिरी यो लेप्टाप दिये जाने की चर्चा चल रही है तो चलिए शुरुआत करते हैं फिर इन अभ्यारतियों को मिलेगा मुप्त लेप्टाप जैसा कि आप सभी को पता होगा अभी बहुत से राज्यों के हाई स्कूल एवां इंट करने वाले हैं उनको भी इस योजना के अंदर फ्री लेप्टप दी जाएगी हालांकि लेप्टॉप बित्रण किये जाने से पहले कुछ क्राइटेरिया निर्दारत की जाएगी जिसमें 10 और 12 कच्चाओं के पर्सेंटेज को बरियता दी जाएगी जो चाहतर फर्स्ट डिविजन से उत्री उन्हुन हुए हैं उन सभी को सबसे पहले लेप्टॉप दी जाएगी यहने कि पूरी क्लास में या पूरे उसकुल में टॉप आया है उसे फ्री लेप्टॉप दिये जाएगा आगे बात कर रहे हैं बन स्टुडेंट पन लेप्टॉप का युबाओं की होती है इसलिए देश में सभी युबाओं को कंप्यूटर या लेप्टॉप के दुनिया में अच्छा पकड़ होना चाहिए लेकिन आज की समय में ज्यादातर युबाओं के पास प्रयापत रूप से पैसा नहीं होता है जिसके कारण भी लेप्टॉप य के लिए कम से कम 30,000 से 50,000 की बीचे एक मोटी रकम होना होनी चाहिए जो की हर चात्र या युबाओं के पास नहीं होती इसलिए भारत सरकार उन युबाओं को फ्री लेप्टॉप दे रही है जिनके आरत्यक इस्तिति बिल्कुल कमजोर है तो अब बात करते हैं बन मार्शिट चाहिए उम्मीदवर का पासपोर्ट साइज पोटो यानि की बिद्यारती का पासपोर्ट साइज एक पोटो होना चाहिए अस्ताच्छर होने चाहिए उसके आधार से लिंक मोबाइल लंबर यानि की मोबाइल लंबर होना चाहिए वह भी आधरकार से लिंक और अधर काड़ होना चाहिए निवास प्रमाण पत्र यानि कि मूल लिवास जो जहां रह रहा है उसका मूल निवास होना चाहिए आए प्रमाण पत्र आए यानि कि 2424 के तहट ओलाइन आविदन करने के लिए अधिकारेत वेबसेट पर जाएं याने कि जो सरकारी वेबसेट है उस पर जाएं दूसरा पॉइंट यह है कि उसके बाद मुख्य प्रेश्ट पर अपलाई ओलाइन फॉरम 24 के लिंक पर किलिक करें तीसरी बात अब फॉरम ओलाइन आविदन करने के लिए ओपन हो जाएगा नमर्स चैर्पउंट है जिसमें औलाइन आविदन से सम्मेंटे मागे गए मातवरम जानकारी दरज करें ऑसमें क्या क्या मांग रहा है कौन क्या Septpm o Kind related करें वाद नीचे आने के बाद नीचे स्कॉल करेंगे सम्मिट बाले बटन पर किल्क करके अपने फॉरम को आभिधन कर सकते हैं इस तरह से फ्री लेप्टप योजना के तहत गर वेटे ओलाइन फॉरम आभिधन कर सकते हैं अगर आप ओनलाइन फॉरम नहीं भरना जानते तो आप अपने नजीति की इमित्र के पास जाकर उनसे अपलाई फॉरम करवा सकते हैं अगला पॉइंट है बन स्टूडेंट बन लेप्टप योजना दोयाच चौविस की पात्रता क्या है बन स्टूडेंट बन लेप्टप योजना दोयाच चौविस के देद चात्र को लेप्टप प्राप्त करने के लिए भारत सरकर भारत का नागरेक होना चाहिए जो की आप हैं चात्र या युवा के मातपतागी बारसिक आए दो लाग से कम होनी चाहिए देश के किसी भी संस्तान या कॉलेज में मौजूदा समय पढ़ाई कर रहा हो ऐसा नहीं है कि आप पेपर देखे या आपने पढ़ाई बंद कर दी ले नहीं आप कहीं पर पढ़ाई कर रहे हों कॉलेज में कर रहे हो या कहीं और कर रहे हो लेकिन पढ़ाई आपकी जारी होनी चाहिए हाई स्कूल या ट्वेल्थ यानि टैन्थ या ट्वेल्थ परिच्छा को फर्ष्ट डिविजन से उत्त्रीड किया हूँ यानि कि उसका नमर फर्ष्ट होना चाहिए आज तक कभी भी फिरी मोबाईल या टेबलेट वाले स्क्रीन से लावान विद ना हो यानि कि आज से पहले हूँ है उसने कभी भी फिरी मोबाईल या टेबलेट वाले किसे कभी उसे ऐसा लाब नहीं मिला हो ठीक है 30,000 से 50,000 के बीच कीमत वाला फ्री लेप्टॉप बित्रन किया जाएगा यह सरकार ने बताया है यह बन स्टुडेंट पर लेप्टॉप योजना की जनकारी मैंने आप सभी को दे दी है तो आप इसका प्रयोग कर सकते हैं ठीक है ऐसी वुडियो मिलेंगे अगली वुडियो में थैंक यू धन्यवाद